अट्ठासी हज़ार रुपया उस समय में हम इन्वेस्ट किए थे।
हम्म।
हम तीन गुना से ऊपर में चौंतीस हज़ार रुपया का हम इसमें से बेचे।
हम्म। बतीसा को ब्लैक बंगाल के साथ अगर क्रॉस करा रहे हैं तो उसका बच्चा का ग्रोथ किस तरीके का है? देसी का ही चुनाव क्यों किए?
यहाँ देहात है, देहात में इसका मांग है।
तो नमस्कार, मैं विकास कुमार सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं Manthan Ek Nayi Soch के एक नए एपिसोड में। दोस्तों आज हम उपस्थित हैं एक goat farm पे जो Vaishali जिले के पहाड़पुर में स्थित है और यहाँ पे हम मिलाते हैं सर से जो ब्लैक बंगाल नस्ल की बकरियों का यहाँ पे पालन करते हैं और काफ़ी सारे ब्लैक बंगाल के साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुर्गी पालन भी सर कर रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे चैनल में। हमारे जो दर्शक हैं उनको एक छोटा सा परिचय पहले दे दीजिएगा।
मेरा नाम उमेश प्रसाद सिंह है।
जी
करहटिया पहाड़पुर मकान पड़ता है, थाना मधुबनी।
जी। ये goat farm का सर काम आप कब से कर रहे हैं?
वह चौदह पंद्रह महीना से पहले से कर रहा हूँ।
चौदह पंद्रह महीने से शुरुआत आप किए थे और इसको आप काम कर रहे हैं, पाँच छः से शुरुआत किए थे।
पाँच छः से शुरू किया। पाँच छः से शुरू किया है, अभी ट्वेंटी फाइव है, पच्चीस पीस है।
हम्म
और सब नस्ल का है, बतीसा भी है, ब्लैक बंगाल है और देहाती भी है और सिरोही नस्ल का भी है, सब है।
हम्म हम्म हम्म। सिरोही नस्ल का भी अभी आप पाले हुए हैं। जिस समय आप शुरुआत किए थे गोट फार्मिंग के क्षेत्र में आए थे तो वह मन में कैसे ख्याल आया कि गोट फार्मिंग bakri palan ही करना चाहिए हमारे किसान भाइयों को बताएं थोड़ा।
मोबाइल पर हम यूट्यूब चैनल पर देख कर के ही अपना किए हैं।
जी।
हमको अच्छा लग रहा था और मवेशी गाय और भैंस पोसने से अच्छा लगा है, इसलिए हम ये बकर फार्म किए हैं।
हम्म हम्म। bakri palan शुरुआत किए।
हाँ हाँ।
अच्छा, bakri palan जब शुरुआत करते हैं तो किसान भाई काफ़ी ऐसे हैं जो शुरुआत जब करते हैं तो शुरुआत में बड़े बड़े नस्ल के प्रति जो है सो इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, दो लाख तीन लाख रुपए इस तरीके से इन्वेस्टमेंट कर देते हैं। आप ये ब्लैक बंगाल अपना देसी का ही चुनाव क्यों किए?
यहाँ देहात है, देहात में इसका मांग है और ये धरती पर, ये मिट्टी पर, बिहार के मिट्टी पर इसका अच्छा ग्रोथ होता है, इसलिए हम इस बिजनेस को किया है और अभी तक अच्छा भी है और अच्छा रहेगा भी।
हम्म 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 हम्म।
यही।
अच्छा चल रहा है। कहीं से ट्रेनिंग वगैरह लेकर के किए कि ऐसे ही आप शुरुआत इस फील्ड में आ गए?
कोई कोई ट्रेनिंग नहीं है। हम किसी अच्छे व्यक्ति से, एगो विजय बाबू हैं, हरियाणा में रहते हैं, उन्हीं से मोबाइल पर संपर्क रखते हैं।
हम्म हम्म हम्म
किसी तरह का अगर कमी बेसी होता है, राय विचार लेते हैं और हेमियोपैथ दवाई दे करके हम अभी तक रखे हुए हैं।
हम्म
अभी तक ना हमको कोई नुकसान हुआ है और भगवान का कृपा से ठीक है और ठीक आगे भी रहेगा।
हम्म हम्म हम्म। बकरियां का जिस समय सर आप चुनाव किए थे तो अपने गांव देहात से ही, अपने क्षेत्र से ही खरीदारी किए थे कि कहीं से आप फर्म से खरीद करके लाए थे?
नहीं, हम बाहर से मंगवाए थे, बाहर से मंगवाए थे।
बाहर से मंगवाए थे। जी।
जो राकेश जी हैं वही उन्हीं को एडवांस पैसा दिए थे और वो हमको माल ला करके दिए थे और हम अपना पसंद से लाए थे।
हम्म। अच्छा। हम्म, तो बाहर से आप मंगवा करके लाएं और उसके बाद फिर यहाँ पर आप रखें। तो बाहर से सब जब लेकर के यहाँ पे आए थे तो कई सारे किसान भाई को परेशानी होती है, कठिनाई होती है, रख रखाव में मेंटेनेंस नहीं कर पाते हैं और बाहर का हवा पानी और यहाँ का हवा पानी में काफ़ी डिफरेंस अंतर हो जाता है, तो उसके लिए काफ़ी नुकसान भी झेलना पड़ता है, तो आपको इस तरीके का कोई परेशानी नहीं देखने को मिला?
को, को कोई परेशानी नहीं हुआ और हम अपने विचार से अपने इशारा से इनको रखे हुए हैं और अपना ट्रीटमेंट करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
हमको कोई तरह का परेशानी विशेष नहीं हुआ है, नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि आप मुर्गी पालन भी सोनाली मुर्गी किए हुए हैं, तो कितने बर्ड हैं अभी आपके पास?
अभी हमारे पास सौ से ऊपर है, अंडा के लिए रखे हुए हैं।
हम्म
इनका अंडा उत्पत्ति होगा और देना शुरू कर दिया है और वो जब अंडा देगा उससे हम फार्म को चला लेंगे।
हम्म हम्म अच्छा, जो अंडा देगा उसी से आप जो है सो फर्म को आगे बढ़ाते जाएंगे, अब इसमें भी इन्वेस्ट नहीं करना है।
फार्म पर आगे बढ़ा नहीं करना है।
अच्छा, ये जो बकरी आप ब्लैक बंगाल का जो रखे हुए हैं सर, ये लगभग 25 की संख्या में आपके पास है।
हाँ पच्चीस।
एक ब्रीडर भी आप रखे हुए हैं, ब्रीडर कौन सा नस्ल का रखे हुए हैं?
और ब्रीडर है हमारा <clears throat> बत्तीसा नस्ल का है, बहुत अच्छा ब्रीडर है और सक्सेसफुल है।
हम्म सक्सेसफुल है।
हाँ।
अच्छा, बतीसा को ब्लैक बंगाल के साथ अगर क्रॉस करा रहे हैं तो उसका बच्चा का ग्रोथ किस तरीके का है? बच्चा जो है उसका ग्रोथ कैसा लग रहा है?
फोट फो
जैसे ब्लैक बंगाल को ब्लैक बंगाल से क्रॉस कराते हैं तो काफ़ी ग्रोथ कम देखा जा रहा है, बहुत सारे ऐसे किसान भाई कहते हैं, ठीक है। लेकिन सर ब्लैक बंगाल को बतीसा से क्रॉस करा रहे हैं तो उसका कैसा रिजल्ट है?
बहुत अच्छा रिजल्ट है।
हम्म
सिक्सटी परसेंट जाता है ब्रीडर पर और फोर्टी परसेंट रहता है मदर पर।
हम्म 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 हम्म।
जी।
ये आपका जो फॉर्म बना हुआ है सर, ये फॉर्म कितने जगह में पूरा बना हुआ है?
ये है पच्चीस फीट लंबा चौड़ा और सत्तर फीट लंबा का फॉर्म मेरा है।
हम्म
हम फॉर्म में ज़्यादा रुपया खर्च नहीं किए हैं।
हम्म
हमको जो भी खर्च करना है सो जानवर पर खर्च करना है।
हम्म
फॉर्म तो बनेगा ही और फिर बना लेंगे।
हम्म। लो मेंटेनेंस में कर रहे हैं और कम कॉस्ट में ये फॉर्म भी बनाए हैं, काफ़ी कम खर्च। कितना खर्च इसमें लग गया आपका?
इसमें हमको अभी चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपया में हम फॉर्म बना लिए हैं।
40 से पैंतालीस हजार रुपया में ये फॉर्म जो आप देख रहे हैं, ये फॉर्म सर जो है निर्माण कर लिए और अच्छे तरीके से ये बना लिए। अच्छा सर, इसमें कितने बकरियां आ सकती है अभी?
इसमें अभी साठ पैंसठ को अंदर रखने का जगह है, जो हॉल जगह है, हॉल है अंदर, उसमें हम साठ पैंसठ को रख सकते हैं।
60-65 रखने का जगह है। हम्म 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 अच्छा,
अभी तक पच्चीस गो है, पच्चीस है।
अभी तक आपके पास 25 है, तो इसको भविष्य में क्या योजना है आपका? इसको 60 65 100 के संख्या में लेकर के जाना है कि अब इसी में आप संतुष्ट हैं?
जी नहीं, बिजनेस को बढ़ाना है और हम छः गो से स्टार्ट किए थे, अभी हमारे पास में पच्चीस गो है और आगे बढ़ाना है।
हम्म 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 हम्म
हमको इसको हटाना नहीं है, चूँकि धंधा है और एक नंबर धंधा है, इस धंधा को आगे मुझे बढ़ाना है।
बढ़ाना है आगे।
जी।
अच्छा, जैसा कि अभी आप थोड़ी देर पहले हमें बताएं कि 14 महीने से इस कार्य को कर रहे हैं, तो अब संतुष्ट हैं, अब अच्छा लग रहा है?
हाँ हाँ, वो अट्ठासी हज़ार रुपया उस समय में हम इन्वेस्ट किए थे।
हम्म
हम तीन गुना से ऊपर में हैं, ऊपर में है।
3 गुना से ऊपर में हैं अभी।
और ये सही बात है और 3 गुना से ऊपर में देखने में भी ये लग रहा है क्योंकि अभी आपके पास काफ़ी संख्या में हो चुका है।
हाँ।
अच्छा ठीक है। अच्छा सर इसमें कुछ सेल वगैरह किए हैं कि नहीं किए हैं अभी तक?
ऐसे थर्टी फोर माने चौंतीस हज़ार रुपया का हम इसमें से बेच चुके हैं।
हम्म। चौंतीस हज़ार रुपये का बेच चुके हैं, अट्ठासी हज़ार रुपये लगाए थे और चौंतीस हज़ार को बेच चुके हैं, लगभग चौवन हज़ार रुपये के आसपास आपका इन्वेस्ट इसमें है अभी भी, है ना?
बेच चुके हैं। हाँ हाँ। बेच चुके हैं। हाँ हाँ हम चौंतीस हज़ार रुपया का बेच चुके हैं। हमको जैसे जैसे पैसा का ज़रूरी आता है तो हम अपना इधर उधर न जा कर के अपना इसी में से हटा, जो हटाने वाला है, जो बेचने वाला है, जो तैयार माल है, उसको हम हटा लेते हैं।
हम्म। ठीक है। एक सवाल हम और आप से करना चाहेंगे किसान भाइयों के लिए, जो बहुत सारे ऐसे किसान भाई हैं जब इस तरीके का goat farm वगैरह शुरुआत करते हैं तो उनको इन्वेस्टमेंट काफ़ी हो जाता है, काफ़ी खर्च हो जाता है फीड मैनेजमेंट में, खिलाने पिलाने में काफ़ी खर्च हो जाता है। तो फीड कॉस्ट आप किस तरीके से कर रहे हैं? जैसा कि आप लो कॉस्ट में सारा काम कर रहे हैं, ठीक है, तो आपका फीड कॉस्ट भी काफ़ी कम होगा क्या?
बिल्कुल कम है।
तो जिस तरीके से लोग कहते हैं कि बीस रुपये पच्चीस रुपये पर बकरी पे खर्चा होता है खिलाने पिलाने में, तो आपका कितना खर्चा हो रहा है?
कुछ लोग हवा भी बनाते हैं, ठीक है, उतना हवा नहीं है इसमें, नॉर्मल में ये जानवर को हम रख सकते हैं, पाल सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
और सुबह में भूसा चोकर देते हैं, शाम में भूसा चोकर देते हैं।
हम्म, हम्म।
वक्त मिला तो हमारे पास जनेरा का व्यवस्था है, घास वो दे दिया, नहीं तो थोड़ा इधर उधर अपना गाछ है, घूम लिया।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये आप फ्री रेंज रखे हुए हैं, इतना जगह जो है, अच्छा कितना जगह है ये सर?
ये टोटल अपना जगह है। ये चार पाँच कट्ठा ज़मीन है।
4-5 कट्ठा जो आपका फ्री रेंज है, इसी, इसी में।
हाँ हाँ ये अपना गाछ अपना है, ठंडा में इसी में दिन में बांधते हैं।
अच्छा, इसी में, इसी में बांधते हैं, इसी में रख, रखते भी है, रात में केवल अंदर फार्म में आप रख देते हैं, सबको अंदर कर देते हैं।
बस बस। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
अच्छा जी।
इसलिए कि इनका बहुत गाहक हैं, समझे कि नहीं।
हम्म, हम्म। हम्म।
बोलेरो से उठा कर के लोग ले जाते हैं तो सेफ नहीं रखेंगे तो खट करके परिश्रम कर करके पूंजी लगा करके या दूसरा ले काहे जाएगा, इसके लिए हम अंदर रखते हैं।
हम्म। माने चोरी भी होता है क्या?
चोरी भी होता है, ये तो नकदी आमदनी है, गाय भैंसी नहीं है, नकदी आमदनी है, इसका चोरी अधिक होता है, इसलिए हम इनको शेड में रखते हैं।
हम्म।
नहीं बस बस।
अच्छा, रात में इसको अंदर बंद कर देते हैं। अच्छा, आ, अपना फार्म पे रात में इसको अंदर बंद करके और ताला वगैरह मार देते हैं इसमें, और फिर कोई दिक्कत रहते भी हैं,
या फॉर्म पर रहते भी हैं, ए, एक आदमी फॉर्म पर नाइट में रहते भी हैं।
रहते भी हैं।
हाँ।
अच्छा सर, ये जो आप अभी रखे हुए हैं इतने सारे 25 बकरियां, इसमें कितना खर्चा आ रहा है आपको खिलाने पिलाने में, क्या कॉस्ट वगैरह आ रहा है, ये थोड़ा कम समझाइए।
बस दस रुपया एक बकरी पर दस रुपया हमको पर डे का खर्च है।
दस रुपया में नहीं, अढ़ाई सौ रुपया में आपका सारा बकरियां एकदम खा पी करके तंदुरुस्त है, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ हाँ। जो दे ये भूसा, गेहूं का भूसा हम देते नहीं हैं, इनको भूसा देते हैं।
हम्म।
पहले नया में जानकारी नहीं था तो गेहूं का भूसा देते थे तो उसमें चोकर डालना पड़ता था।
जी। ठीक है।
अब इसको हम ला रहे हैं <clears throat> चना मसूरी और खेसारी वाला भूसा, वही रेट में भूसा मिलता है, इसमें चोकर डालने का कोई ज़रूरी नहीं है और ये वहाँ से खा करके निश्चिंत हो जाते हैं।
हम्म। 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 वैक्सीन वगैरह सर करते हैं कि नहीं करते हैं?
वैक्सीन हम जब लाए थे उसी समय में वैक्सीन डलवाए थे, वही राकेश जी के बुलवा करके, आ इसके बाद में हम कुछ नहीं, होम्योपैथ अपना इलाज करते हैं।
जी। हम्म, हम्म। होम्योपैथ का अपना इलाज कर रहे हैं और एकदम तंदुरुस्त है, कोई किसी तरीके का कोई परेशानी नहीं देखने को मिल रहा।
बस बस। हाँ हाँ, कहीं हमको कहीं कोई परेशानी नहीं है, कहीं कोई परेशानी नहीं है और न होगा।
हम्म, हमें देख रहे हैं कि सर आपकी जो मुर्गियां हैं वो भी काफ़ी ग्रोथ कर रही है, ज़्यादा वजन औरों की अपेक्षा देखने में लग रहा है। तो सर उसका खिलाने के लिए स्पेशल फीड वगैरह कुछ रखे हुए हैं कि ऐसे ही अपना? हम्म
नहीं, उनको जो अपना दाना है सो भी देते हैं। इसके बाद में इसी चार पाँच कट्ठा में खुले हुए रहते हैं, इनको सब हर कुछ मिल जाता है।
हम्म, इन बकरियों को कुछ मिनरल मिक्सचर दे रहे हैं इसके अलावा कि नहीं दे रहे हैं?
हाँ, मिक्सचर वगैरह हम आठ दिन दस दिन पर इनको दे देते हैं।
मिनरल मिक्सचर वगैरह दे रहे हैं।
हाँ, और और कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है हमको, इसलिए कि ज़्यादा परेशानी नहीं है तो ज़्यादा यूज भी नहीं करना चाहते हैं। हम हरा गाछ दे देते हैं।
हम्म, हरा घास वगैरह दे रहे हैं, हरा चारा से फीड कॉस्ट काफ़ी कम हो रहा है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ, कम नहीं लगा है।
नेपियर वगैरह अभी आप नहीं लगाए हुए हैं?
जनेरा का है, खेती में जनेरा है, वही ला कर के दिए और खा कर के सब मस्त रहता है टना।
हम्म। अच्छा सर, हरा चारा में बहुत सारे किसान भाई है नेपियर लगाना पसंद करते हैं क्योंकि नेपियर में परिपूर्ण मात्रा में विटामिन होता है, तो आप नहीं सोचे हैं कि लगाएं?
विटामिन होता बहुत है, उतना विटामिन के फेरा में अगर हम रहेंगे तो हमारा नुकसान होगा, समझे कि नहीं।
हम्म हम्म हम्म
हम अपना हरा घास देते हैं, आ, कोई परेशानी नहीं है हमको इनको रखने में।
हम्म हम्म। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा सर आपसे बातचीत करके। हमारे किसान भाइयों के लिए इतना सलाह दिए आप, इतना अच्छे तरीके से बताएं, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। दोस्तों ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी हमारे comment box में जरूर बताइएगा। अगर कोई भी सवाल आपका रह गया होगा तो हमारे comment box में लिखिए। अगले वीडियो में हम प्रयास करेंगे कि जानकारी लेकर के आएंगे परिपूर्ण मात्रा में। फिर किसी और वीडियो में एक नई जानकारी के साथ किसी नए किसान के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।